हेलो गाईज मैं उपैंदर सिंग और आप देखरे हमारा यूटूब चैनल अन्मोल वीडियो एंड एजुकेशनल चैनल तो स्वागत है मित्रों आपका हमारी इस यूटूब चैनल में शाथियों हम लगातार आपके बीच जवरदस्त विडियो लेकर आते रहे हैं और आज भी आपके बीच मैं लेकर आया हूँ एक जवरदस्त विडियो आकार के अनुसार महासागरों का करमानुसार विष्थार का नमबर वन ट्रिप जी हाँ दोस्तों आप सही सुन रहे हैं आकार के अनुसार महाशागरों का कर्मानुसार विश्तार का नंबर वन ट्रिक पैसा जी पैसा आज हम महाशागरों का जो करमानुसार विश्तार है वो छेतरफल के अनुसार हम देखेंगे और बहुत ही शुन्दर बहुत ही लाजवाब ट्रिक है दोस्तों आप इस वीडियो को देखिएगा आपको बहुत पसंद आएगी ये वीडियो और अगर अच्छा लगेगा तो प कि यह चैनल आपके बीच लगातार ने नई जानकारी वाली वीडियो जीकिसे समांदित समान ज्यान से समांदित आपका साइंसे समांदित हिस्ट्री, पॉल्टिकल, जोग्रोफी सभी सब्यक्ट को सामिल करके मैं आपको बीच वीडियो लाता रहा हूं और आज भी आपके बीच लेकर आया हूँ एक जबरदस्त वीडियो तो दोस्तों देर ना करें और शिगर ही हमारे यूट्यूब चैनल अन्दमोली वीडियो एन एटुकेशनल चैनल को शिगर ही सबस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस चैनल प आपको कोई परिसानी हो तो आप हमारी वार्षिप नंबर पे कमेंट करके लिख सकते हैं मेरा वार्षिप नंबर है साथियों 7050627934 7050627934 दोस्तों आप इसे नोट कर सकते हैं और आप जो भी परिसानी हो जो भी प्रोब्लम हो जो भी समस्या हो आप इस वार्षिप का शमाधान करूँगा तो दोस्तों बढ़ते हैं आज के टिक्स की उर तो दोस्तों आईए बात करते हैं आकार के अनुसार महासागरों का करमानुसार विस्तार का नंबर वन टिक पैसा जहां दोस्तों पैसा तो दोस्तों देखते हैं पी पी फोर पैसिफिक ओसियन जिसे हिं परसांत महासागर भी कहा जाता है। दोस्तों इसका छितरफल है 1585,55,000 किलो मीटर। दोस्तों आगे देखते हैं A. A. ए-for Atlantic Ocean. इसको दोस्तों हिंदी में कहते हैं दोस्तों Atlantic महासागर इसे अंध महासागर भी कहते हैं दोस्तों। इसका शेतरफल है 7,67,62,000 वर्ग किलो मीटर आगे देखते हैं दोस्तों I, I for Indian Ocean जिसे हिंदी में हिंद महासागर भी कहते हैं इसका शेतरफल है दोस्तों 6,85,56,000 वर्ग किलो मीटर दोस्तों वाकई ये जवरदस्त ट्रीक है दोस्तों और भी इसे अच्छा अच्छा ट्रीक लेकर मैं आऊंगा दोस्तों आप वीडियो को पैसेंट्स के साथ देखिए आपको बहुत मजाएगा दोस्तों हमारे प्रियमित्रों आगे देखते हैं S S से होगा दोस्तों Southern Asian जिसे दक्षिन सागर भी कहा जाता है और इसे हम Antarctic महासागर भी कहते हैं दोस्तों और इसका छेतरफल है दोस्तों 2,3,27,000 वर्ग किलो मीटर और देखते हैं अंतीम में A A for Arctic Ocean दोस्तों मैं बता देना चाहता हूं Arctic Ocean जिसे हम उत्तर दुर्वे महासागर भी कहते हैं Arctic महासागर के साथ-साथ इसे हम उत्तर दुर्वे महासागर भी कहते हैं और दोस्तों ये जो है सबसे छोटा महासागर है छेतरफल की दृष्टी से सबसे छोटा महासागर है ये और इसका जो है छेतरफल है 1,44,56,000 वर्ग किलो मीटर दोस्तों तो ये था महासागरों का आकार के नुसार कर्मा नुसार विष्टार का नंबर वन ट्रिक पैसा तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट करके बताए अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को दिल से लाइक कर दीजेगा अपने साथियों में सेयर कर दीजेगा और अगर अभी तक आप हमारी चैनल को सबस्काइब नहीं किये हैं तो प्लीज जल्द ही सबस्काइब कर ले और बेल आइकन को साथ ही साथ प्रेस कर ले ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिपिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आप हमारी वीडियो को सबसे पहरे देख सकें ठीक है दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक दूसरे ट्रिक को लेकर मैं आऊँगा सिख रही तब तक के लिए जय हिन जय भारत